अपने सपनों का भारत, उसकी री-इमेजिनिंग इंडिया, इस परस्पेक्टिव के साथ जब उसके उपर बात करें, तो मुझे ये लगता है कि हमें महिलाओं के लिए और दूसरे वन्चित अपकों के लिए जो बराबर के अधिकारों का प्रावधान था, उसका एक तरह से हरास हुआ, और ये कह सकते हैं कि जो हिंदू सक्सेशन एक्ट जो था, और लैंड रिफॉर्म्स जो थे, उनको जिस भावना में लागू किया जाना चाहिए था, वो नहीं किया गया, जो अधिकार असल में मिले भी आजादी के बाद महिलाओं को, उनको भी छीनने की प्रक आने का, वो सम्वैधानिक वैवस्था के हिसाब से नहीं, बलकि पूरा मनुवादी वैवस्था के हिसाब से चलाया गया है, तीन क्रिशी कानून जो है, उनके खिलाफ जो आंदोलन चर रहा है, उसके अंदर महिलाएं जिस तरह से बढ़ जड़ के भागीदारी कर रही हैं ये आश्वस्थ करता है कि आने वाले समय के अंदर ये चीजें जो हैं ये बदलेंगी ऐसी हवाएं इस देश के अंदर चल रही हैं, ये रीड की हड़ी असल में बदलाव की बन सकती हैं, ये महिलाएं, ये एक बार नहीं बार बार उन्होंन यहां पर मतलब प्रूव करके दिखाया है आन दोलनों के अंदर, पूरा वीडियो देखने के लिए इंडिया इंक्लूसिव यूट्यूब चैनल पर जाएं,